अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, इस सेशन में हम बात करेंगे कि पोटेंशियल सोशल एंटरप्रेन्योर्स के लिए फंडिंग सोर्सेज के हवाले से और फंडिंग के हवाले से अपने वेंचर्स को फाइनेंस करने के हवाले से जो चैलेंजेस आ सकते हैं, जो उनको चीज़ें कंसिडर करने की ज़रूरत है, जो सोर्सेज अवेलेबल हैं, जो उसकी टाइप्स हैं, हम उन चीज़ों को डिस्कस करेंगे। क्योंकि बहरहाल मनी इज़ द रियलिटी. अगरचे हम थ्रू आउट कहते आए हैं कि सोशल कैपिटल इम्पोर्टेंट होता है सोशल एंटरप्रेन्योर्स के लिए, उनके कनेक्शंस इम्पोर्टेंट होते हैं, जो लोग उनका विजन शेयर करते हैं, उनका मिशन शेयर करते हैं, वॉलंटियर्स, उनके दोस्त, उनकी फैमिली, उनके सपोर्टर्स, वो सब ठीक है अपनी जगह, लेकिन बग़ैर कैपिटल के कोई एंटरप्रेन्योरशिप एक्टिविटी जो है वो नहीं हो सकती। इसलिए हम फंडिंग जो Social Ventures की है उसके बारे में डिटेल से बात करेंगे। Social Ventures की फंडिंग के हवाले से हमने पीछे पिछले मॉड्यूल्स में बात की कि दो तरह के फंडिंग सोर्सेज हैं। एक ट्रेडिशनल ग्रांट्स हैं जो कि गवर्नमेंट से या फिलैंथ्रोपिस्ट से मिलती हैं, और दूसरे कमर्शियल इदारे हैं जैसे बैंक्स हैं, लोन देने वाले इदारे हैं जो कि लोन प्रोवाइड करते हैं सोशल एंटरप्रेन्योर्स को। लेकिन जैसे जैसे ये फील्ड जो है वो बढ़ रहा है, एक्सपेंड कर रहा है, वैसे वैसे जो फंडिंग सोर्सेज हैं वो भी एक्सपेंड कर रहे हैं। सोशल एंटरप्रेन्योर्स के पास अब पिछले 20 साल से कहीं ज़्यादा ऑप्शंस मौजूद हैं कि वो कहाँ से फंडिंग लेते हैं और किस तरह से, किन शराइत पर लेते हैं और किस तरह का काम करते हैं। जैसे सोर्सेज बढ़े हैं फंडिंग के, जैसे ऑप्शंस बढ़ी हैं फंडिंग के हवाले से, उसी तरह से इश्यूज़ और चैलेंजेस जो हैं वो भी बढ़ गए हैं, जिनके बारे में हम बाद में बात करेंगे। पहले हम देख लेते हैं कि एक टू बी सोशल एंटरप्रेन्योर जो है उसको एक इंटरनेशनल लेवल पे ख़ास तौर पर आ, किस तरह की फंडिंग सोर्सेज जो हैं वो अवेलेबल हैं। आपकी स्क्रीन पर एक टेबल है जिसमें ट्रेडिशनल से लेकर जो अब बहुत इनोवेटिव और मुख्तलिफ़ किस्म के फंडिंग सोर्सेज हैं उनकी डिटेल्स दी हुई हैं। यूजुअली जो फोकस है वो इंटरनेशनल फंडिंग सोर्सेज के ऊपर है, क्योंकि पाकिस्तान में as such formal funding sources for social entrepreneurship जो हैं स्पेसिफिकली वो अवेलेबल नहीं हैं। यूजुअली पाकिस्तानी सोशल एंटरप्रेन्योर्स अमूमन इन्हीं फंडिंग सोर्सेज की तरफ देखते हैं, जैसे कि बाज़ नाम आपको इसमें बहुत फेमिलियर साउंड करेंगे। सबसे पहले हम ग्रांट्स के बारे में बात कर लेते हैं।
ग्रांट्स जो हैं इंटरनेशनली वो मुख्तलिफ मिशंस और कॉजेज़ के लिए फिलंथ्रोपिस्ट इंडिविजुअल्स या ऑर्गेनाइजेशंस जिन्हें हम फाउंडेशंस के तौर पे जानते हैं वो प्रोवाइड करती हैं। एक लंबी लिस्ट है क्योंकि सोशल एंटरप्रेन्योर्स जब चैरिटी से मूव करके Social Entrepreneurship की तरफ आए तो वो जो चैरिटेबल मनी थी, जो डोनेशंस थे, उन्होंने ग्रांट की शक्ल इख्तियार की और जो चैरिटेबल पर्सनस या ऑर्गेनाइजेशंस थी उन्होंने अपने आप को फाउंडेशन के तौर पे इस्टेब्लिश किया। इन फाउंडेशंस में सोशल इनोवेशन फंड है, कॉफमैन फाउंडेशन है, do something dot org है, इस तरह और बेशुमार ऑर्गेनाइजेशंस हैं जो दुनिया में कहीं भी सोशल एंटरप्रेन्योर्स को फंडिंग करती हैं in the form of grants. Grants आपको याद होगा ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर के हवाले से वो पैसे हैं जो कि सोशल एंटरप्रेन्योर्स को वापस नहीं करना होते, बल्कि ग्रांट देने वाले जो हैं वो इन टर्म्स ऑफ इम्पैक्ट उसकी वैल्यू जो है वो देखते हैं कि उनके रुपए जो हैं उन्होंने कितना इम्पैक्ट क्रिएट किया, मिशन को अचीव करने में किस हद तक सोशल एंटरप्रेन्योर्स कामयाब हुए। इससे मिलती जुलती एक ऑप्शन जो है वो फेलोशिप्स हैं। फेलोशिप्स जो हैं वो अब तक इस कोर्स में आपने बहुत दफ़ा अशोका का जिक्र सुना होगा, जो कि एंटरप्रेन्योर्स को टारगेट करके फेलोशिप देते हैं कि अगर कोई कोई नया काम करना चाहता है, कोई इनिशिएटिव लेना चाहता है, तो कम अज़ कम उसको अपने ज़ाती अखराजात, अपनी ग्रूमिंग, अपनी जो कैपेसिटी बिल्डिंग है उसके हवाले से फ़िक्र ना हो। अशोका के अलावा कई और ऑप्शंस हैं जो फेलोशिप्स प्रोवाइड करती हैं ऑर्गेनाइजेशंस। उसमें स्कॉल फाउंडेशन है, एक्विंग ग्रीन है, अनरीजनेबल इंस्टीट्यूट है। ये सब वो इदारे हैं जो कि फेलोशिप्स देते हैं सोशल एंटरप्रेन्योर्स को। इनमें रीजन या जोग्राफिकली फोकस भी हो सकते हैं, इसमें इशू या कॉज फोकस्ड फेलोशिप्स भी हो सकते हैं, इसमें जो एंटरप्रेन्योरियल एक्टिविटी है उसको फोकस करके भी फेलोशिप्स हैं और एंटरप्रेन्योर एज इंडिविजुअल्स उनको फोकस करके भी फेलोशिप्स शामिल हैं। उसके अलावा लेटली क्राउड फंडिंग और जो ऑनलाइन प्लेटफॉर्म्स हैं वो बहुत तेज़ी से अपनी जगह बना रहे हैं Social Entrepreneurship में फंडिंग के हवाले से। उसमें कीवा है, कॉजवॉक्स है, चेंज डॉट ऑर्ग है और इस तरह की ऑर्गेनाइजेशंस हैं, इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म्स हैं जो किसी कॉज के लिए छोटे छोटे डोनेशंस या लोन्स इकट्ठे करते हैं और जो पोटेंशियल एंटरप्रेन्योर्स हैं उनको मुख्तलिफ कंडीशंस पर। उससे होता क्या है कि सोशल एंटरप्रेन्योर चूँकि उसकी अपनी हो सकता है एक लिमिटेड यूनिवर्स हो, उसमें इतने डोनर्स या इतने लेंडर्स उसको अवेलेबल ना हो, तो ऑनलाइन प्लेटफॉर्म्स जो हैं वो उन कॉजेज़ के लिए और इंडिविजुअल सोशल एंटरप्रेन्योर्स या ऑर्गेनाइजेशंस के लिए फंडिंग कलेक्ट करते हैं। उसमें वो अपने सर्विस चार्जेस जो हैं वो रख के बाकी फंडिंग जो है वो उन वेंचर्स को या सोशल एंटरप्रेन्योर्स को प्रोवाइड करते हैं। उसके बाद एंजल या वेंचर कैपिटलिस्ट आते हैं।
आ, हम थोड़ा डिटेल से इनके हवाले से बात करेंगे क्योंकि ये एक बिल्कुल मुख्तलिफ टर्म साउंड कर रही है, लेकिन उसमें एक बहुत लंबी लिस्ट है जो आपको इस टेबल में नज़र आ रही होगी, शायद सबसे लंबी लिस्ट, इससे आप उसकी पॉपुलैरिटी का अंदाज़ा कर सकते हैं। मुख्तसरन मैं बात करूँ तो एंजल्स वो इंडिविजुअल्स हैं जो ट्रेडिशनल फिलैंथ्रोपी में डोनर्स होते थे और अब जो हैं वो उस मनी को बजाय डोनेट करने के एक मीनिंगफुल वे में इन्वेस्ट करना चाहते हैं, एक मिनिमम रिटर्न के साथ और साथ एक सोशल इम्पैक्ट या वैल्यू एडिशन के साथ। इसी तरह जो वेंचर कैपिटलिस्ट हैं वो अमूमन मुख्तलिफ़ कंपनीज़ या कारपोरेशंस के बिहाफ पर काम करते हैं और हाई रिस्क इश्यूज़ के ऊपर फंडिंग करते हैं और उसमें अपना एक मिनिमम रिटर्न जो है to up to market rate जो है वो उसको इंश्योर करने की कोशिश करते हैं। उसके अलावा दुनिया के मुख्तलिफ़ मुल्कों में और इंटरनेशनली बैंक्स हैं, लोन ऑर्गेनाइजेशंस हैं, इस तरह के कम्युनिटी लेंडिंग और कम्युनिटी बैंक्स या कम्युनिटी ऑब्लिगेशंस के हवाले से बाज़ कमर्शियल बैंक्स के ब्रांचेस या सब्सिडरीज़ हैं जो कि फंडिंग प्रोवाइड करती हैं। सोशल एंटरप्रेन्योर्स और इन्वेस्टर्स दोनों ने इस बात को ग्रेजुअली समझना शुरू कर दिया है कि फाइनेंसेस को और सोशल और एनवायरमेंटल कॉजेज़ को आप अलग अलग नहीं कर सकते। बहुत कम इश्यूज़ ऐसे होंगे जिसमें आप फोकस कर सकते हैं सिर्फ प्रॉफिट मैक्सिमाइजेशन पर या सिर्फ सोशल कॉज के ऊपर। दोनों को कंबाइन करना जो है वो अब इन्होंने शुरू कर दिया है। वो जो गैप है एक प्रॉफिट मैक्सिमाइजेशन और गिव अवे चैरिटी के दरमियान, वो ग्रेजुअली नैरो डाउन हो रहा है, कम हो रहा है। बहुत सारी हाइब्रिड फॉर्म्स जो हैं इन मुख्तलिफ सोर्सेज को मिला के वो अब सोशल एंटरप्रेन्योर्स के लिए फंडिंग के लिए अवेलेबल हैं। Thank you.